स्वास्थ्य का जो टॉपिक है वो एक बहुत बड़ा ब्रॉड टॉपिक है और बहुत सारा कंटेंट है, तो मैं कुछ बातें आज रख दूंगी आपके सामने। ऑफ कोर्स पूरा पूरी बात करना मुमकिन नहीं होगा, पॉसिबल नहीं होगा, लेकिन कुछ डिटेल्स, कुछ बातें आपके सामने रखूंगी और ये चाहूंगी आप सबको आमंत्रित करना कि इस विषय पर जो एक किताब छपी गई है Holistic Health के ऊपर, उसको आप सब पढ़ें और आगे जो health वर्कशॉप्स होंगी उनको अटेंड करें और अपने अंदर भी जांचें, वो जो बात रखी जाएगी उसको अपने लिए भी देखें और जो भी हम हो सके तो जैसे कि हम यूएचवी में एक्सप्लोरेशन करते हैं उसी तरह से हम इस बात को समझें और अपने जीने में उतारें। तो इस आशा के साथ हम लोग बात को शुरू करते हैं। परीक्षित भैया स्लाइड शेयर करेंगे। भैया आप शेयर कर सकते हैं। तो अभी जो हम आज जो हम बातें करेंगे, एक तो ये बात होगी कि पूरी जो सृष्टि है वो कैसी है और उसका health से क्या लेना देना है। भैया आप नेक्स्ट स्लाइड पे जा सकते हैं। तो इस पूरी बात में मतलब हमारा क्या मानना है स्वास्थ्य के बारे में, और ये मानना सही अर्थ में मतलब जो जैसी सृष्टि है उसके बेसिस पे है या हम कुछ और मान के चल रहे हैं, और अगर वैसा है तो फिर बात ठीक बैठेगी नहीं, तो उसके बारे में थोड़ी बात होगी। फिर ये बात होगी कि जब हम स्वास्थ्य बोलते हैं तो उसका मतलब क्या है, हम क्या समझते हैं उस शब्द स्वास्थ्य से। ये भी बात करेंगे कि ये जो हम स्वास्थ्य की बात कर रहे हैं इसका बेसिस, इसका आधार क्या होगा। हमने बात करी सृष्टि कैसी है, उसके बेसिस पर हम कुछ universal principles हैं जिसकी बात करेंगे, और जो भी स्वास्थ्य के लिए recommendations होंगे वो प्रिंसिपल्स पर आधारित होंगे, जो reality है, जैसी सृष्टि है उस पर।
तो उस पूरे बेसिस के साथ समग्र स्वास्थ्य जब हम बात करते हैं, उसका न, वो कैसा होगा उसके बारे में थोड़ी बात होगी, और उसमें हम किन किन चीज़ों को, किन किन चीज़ों पर ध्यान देंगे उसकी बात होगी, और अल्टीमेटली ये कि ये सब करना कैसे है, इसको जीने में कैसे लाना है। और हो सकेगा तो चाहूँगी कि इसके बाद आपके जो भी प्रश्न हों थोड़े से वो प्रश्नों को ले पाएँ। तो नेक्स्ट स्लाइड पे जाएँ। तो अभी हम स्वास्थ्य के बारे में कैसा सोचते हैं, ये बात मतलब ऐसी ही है या हमने कुछ और माना हुआ है इसके बारे में? कहीं हम ऐसा तो नहीं सोच रहे कि कुछ प्रॉब्लम आया, कुछ शरीर में कुछ इशू हुआ तो हमने उसको ठीक कर दिया तो हम स्वस्थ हो गए, या हमें कुछ बीमारी आई, हमने दवाई ले ली तो हम स्वस्थ हो गए। कहीं ये तो हमारा पर्सपेक्टिव नहीं है। अभी देखें जैसे बुखार आता है तो हम में से कितने लोग बुखार के लिए दवाई लेते हैं? आप चैट में जवाब दे सकते हैं। बुखार आया, बुखार हमने कहा बुखार उतारने के लिए दवाई लो, दवाई ले ली। हाँ या ना में आप यस और नो में चैट में लिख सकते हैं। ठीक है, तो बहुत से आंसर्स आए हैं यस के, एक आध आंसर आए हैं नो के। अब अगर हमें दर्द होता है, शरीर में कहीं कुछ प्रॉब्लम है, दर्द हुआ, दर्द के लिए दवाई लेते हैं? यस या नो में आंसर कर सकते हैं। इसमें भी कुछ येसेस हैं, कुछ नोज हैं। आ, हमें सर्दी हो गई, वायरल हो गया, तब दवा लेते हैं, एंटीबायोटिक लेते हैं क्या? यस नो में आंसर कर सकते हैं। इसमें भी यस नो बहुत से हैं। तो यही बात है कि क्या करें क्या ना करें, ये ठीक है नहीं है, कैसे डिसाइड होगा? Health की बात करते हैं या हम प्रॉब्लम की बात करते हैं और उसमें से बाहर निकलने की बात करते हैं। अभी लगेगा कि भाई बुखार हुआ तो प्रॉब्लम हो गया बॉडी में, लेकिन अगर मैं आपसे कहूँ कि जब भी, भी कुछ बीमारी होती है शरीर में, उस बीमारी को हटाने के लिए ये बॉडी का एक डिफेंस मैकेनिज्म है। बुखार आता है, टेम्परेचर रेज होता है, जब टेम्परेचर बढ़ता है तो जो वाइट सेल्स जो कि जो बाहर से कुछ इन्फेक्शन आई उसको हटाने के जो प्रोसेस में काम करते हैं जो सेल्स शरीर में, वो इंक्रीज टेम्परेचर में और तेजी से उस जगह पर जा पाते हैं जहाँ पर एक्चुअल बीमारी, जो सीट ऑफ इन्फेक्शन है, जहाँ पर से शुरू हो रही है प्रॉब्लम बॉडी में, और वो उस चीज़ को ज़्यादा एफिशिएंटली वहाँ से हटा सकते हैं। तो हमने क्या किया, अगर हमने दवाई लेके बुखार को कम कर दिया तो अब ये प्रोसेस में इंटरफियरेंस हुआ ना, तो शरीर कुछ कर रहा है अपने नॉर्मल जो उसका रिकॉग्निशन और फुलफिलमेंट का प्रोसेस है, उसके तहत वो कुछ कर रहा है। अगर हम उस बात को समझ नहीं पाते हैं, उस प्रोसेस को समझ नहीं पाते हैं, तो अक्सर हम उस चीज़ को उसमें बाधा डालते हैं। इसी तरह पेन, दर्द कहीं पे होता है, ये एक इंडिकेटर है कि शरीर में कहीं तो कुछ प्रॉब्लम है। तो अगर हम पेन को ही बंद कर देते हैं, अब हमें पता कैसे चलेगा कि प्रॉब्लम है कि नहीं। तो एक बात हो रही थी, जैसे कि शायद सुबह ही बात हो रही थी ये मॉर्निंग सेशन में, कि कुछ खाना बाहर रखा है। अब हम देख पाते हैं कि ये खाना हमारे लायक है कि नहीं, इसको टाइम हो गया बना के, खराब तो नहीं हो गया। कैसे देखते हैं? एक तो आंखों से देखते हैं, देखने में तो ठीक लग रहा है, फिर सूंघ के देखते हैं, सूंघने में समझ में नहीं आ रहा, फिर चख के देखते हैं। अगर हम ये सब चीजें ना कर पाए तो हमें पता कैसे चलेगा कि वो ठीक है कि नहीं। इसी तरह दर्द भी एक सिम्टम है, एक इंडिकेटर है कि कहीं कुछ ठीक नहीं है। तो इसके तहत ये जब हम देख पाते हैं तो फिर हम उसके पीछे क्या है वो ढूंढते हैं, कहाँ प्रॉब्लम है उसको फिक्स करें। दर्द को ही बंद कर दिया तो फिर मालूम कैसे पड़ेगा। अभी बात हो रही थी वायरल इलनेस की, कुछ वायरल हुआ एंटीबायोटिक ले लो। अगर मैं आपसे कहूँ कि एंटीबायोटिक से बैक्टीरिया खत्म हो जाते हैं, लेकिन वायरल तो बैक्टीरिया नहीं है। वायरल इलनेस, सर्दी खांसी, ये तो अक्सर वायरसेस से होता है। तो एंटीबायोटिक तो कुछ भी नहीं करता वायरस को, लेकिन बैक्टीरिया तो मारता है। तो अगर जो अपने शरीर में ही बहुत अच्छे बैक्टीरिया भी है, अच्छे यानी शरीर के स्वास्थ्य के लिए काम कर रहे हैं, तो उनको मारेगा, फिर दूसरे नहीं मिलेंगे तो। तो अगेन ये प्रोसेस में बाधा आई। तो स्वास्थ्य एक्चुअली है क्या? नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। अगर हम देखें स्वास्थ्य की डेफिनेशन देखें तो डिक्शनरी डेफिनेशन में है कि जब आपको कोई बीमारी नहीं, इलनेस नहीं, इंजरी नहीं, ये स्वास्थ्य है। लेकिन अगर आप WHO की डेफिनेशन लेते हैं जो कि 1948 से चल रही है, तो इसमें कहते हैं ये पूरी तरह से स्वास्थ्य मतलब पूरा जो अपना।
mental, शारीरिक, मानसिक और सामाजिक wellbeing इसको कहेंगे। सिर्फ बीमारी नहीं है इसको नहीं। फिर अगर हम और देखें तो आयुर्वेद में क्या कहते हैं, इसमें भी बात की गई है कंप्लीट physical, mental और स्पिरिचुअल wellbeing, जिसको कि कहा गया है साइकोसोमैटिक इक्विलिब्रियम। साइको यानी माइंड, साइकी माइंड से रिलेटेड, मन से, सोमा यानी शरीर। तो दोनों के बारे में, दोनों का ध्यान देना है, दोनों पर ध्यान रखना है और उस सब के साथ होते हुए शरीर में तो स्वास्थ्य रहेगा ही। तो हमारा क्या मानना है human being के बारे में, पूरी existence के बारे में, हमारा यहाँ क्या रोल क्या है, हमारी भागीदारी क्या है, इन क्वेश्चंस पे हम लोग काफ़ी इस पर विचार कर चुके हैं। ये हमारे पास सूचना के तौर पर बहुत तरीकों से आ चुका है यूएचबी के तहत, बट अल्टीमेटली ये सब क्वेश्चंस का आंसर ज़रूरी है, तभी हम स्वास्थ्य को पूरी तरह समझ सकते हैं। तो उसके लिए हमें ये सब क्वेश्चंस के आंसर भी ढूंढना ही है और वो उस काम पर हम लगे हैं। आगे चलते हैं। अभी हम देखें तो जो हमने बात कही कि ये reality में क्या है, चीज़ें कैसे चल रही हैं और इनसे शरीर के स्वास्थ्य का क्या लेना देना है, वो सब समझने के लिए ये जो universal health principles हैं इनकी थोड़ी सी बात होगी। इस पर मैं ज़्यादा ध्यान, ज़्यादा समय नहीं देना चाहती। जस्ट के ये जैसे कि हम Universal you know values की बात करते हैं, हाउ वो सबके लिए लागू होता है, एक rational तरीके से वेरीफाई किया जा सकता है, उन सबसे harmony होती है। तो यही बात universal health principles की भी है। इसमें भी हम लोग एक तो आ, के देखेंगे कि ये सबके लिए लागू होता है अक्रॉस the board, चाहे आप इधर हैं, बाहर हैं, कहीं भी हैं, बड़े हैं, छोटे हैं, एल्डरली, यंग, सबके लिए लागू होता है। इसको रैशनलाइज करके देखा जा सकता है लॉजिकल रीजनिंग के साथ, वेरीफाई करके देख सकते हैं, ट्राई करके देख सकते हैं और इससे harmony मेंटेन रह पाएगी अपने अंदर और शरीर में और बाहर अपने वातावरण में। तो ये एक तरीके से proposals हैं, आपके लिए प्रस्ताव है जिसको आपने खुद जांचना है, आपने खुद जी कर देखना है और फिर आपको ठीक लगे तो उसको कंटिन्यू रख सकते हैं। Next slide please.
तो ये जो universal principles of health हैं, इनको जो जैसी सृष्टि है उसी पर, उसी फाउंडेशन पर ढाला गया है। तो हमें कुछ करना है, क्यों करना है? बड़े बोलते हैं, बचपन से हम सुनते आए हैं, सुबह जल्दी उठना चाहिए। क्यों उठना चाहिए? तो ये सब बातें अगर हम ना उसकी गहराई में जाएँगे तो हमें समझ में आएगा कि क्यों ज़रूरी है, उससे क्या फ़ायदा होगा, उससे क्या होगा, शरीर में क्या असर होगा, अगर हम देर से उठेंगे तो क्या होगा। फिर इस तो क्यों करना है ये हमको universal principles of health से मालूम पड़ेगा। उसके बेसिस पे कुछ recommendations हैं कि ऐसा करना ठीक है, तो क्या करना है वो हमें recommendations से मालूम पड़ेगा। और धीरे मतलब उसको कैसे करना है, अपने लाइफ में कैसे लाना है, वो ये जो practices होंगी जिनसे हम कर सकते हैं उनको फॉलो करने से, आ, मतलब वो करने से हम ये recommendations को फॉलो कर पाएँगे। तो आ, जो health बुक की जो बात हो रही थी उसमें ये सब डिटेल में दिए गए हैं। जैसा मैंने कहा बहुत ज़्यादा समय नहीं है तो मैं धीरे धीरे एक दो तीन एग्जाम्पल्स लेके इस बात को आगे रखूँगी और बाकी डिटेल में अगर आप देखना चाहें तो आप बुक में देख सकते हैं कि हमें कोई भी चीज़ जो हम health के बारे में बात कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, क्या करना है और कैसे करना है, वो सब आपको मिल जाएगा उसमें। और फिर उस तरीके से हम उसको जीने में ला सकते हैं और स्वस्थ रह सकते हैं। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। तो एक सिंपल सा health प्रिंसिपल जो कि हम बहुत सूचना के तौर पे हम सुनते आए हैं यूएचबी की वर्कशॉप्स में भी, कि मानव सेल्फ और बॉडी का एक कोएग्जिस्टेंस है। मैं और शरीर, इनका एक सह अस्तित्व है। अब इसका इम्प्लीकेशन ये हुआ कि जब हम स्वास्थ्य की बात करें तो हम सिर्फ शरीर के स्वास्थ्य की बात ना करें, हम सेल्फ के भी स्वास्थ्य की बात करें। तो जब हम health in the human being बोलेंगे तो हमें दोनों का कंसिडर करना पड़ेगा, health सेल्फ का भी, health बॉडी का भी। नेक्स्ट स्लाइड। फिर एक और प्रिंसिपल है कि सेल्फ ही केंद्र में है, शरीर तो मात्र एक टूल या इंस्ट्रूमेंट के जैसे है सेल्फ का। अब ऑलरेडी हमने कह दिया कि human being में जब health की बात करें तो health सेल्फ में भी बॉडी में भी देखना है। अब हमने कहा सेल्फ ही सेंट्रल है, सेल्फ ही केंद्र में है, तो सेल्फ का ही रोल है मेनली health में, human being के health में। तो अब इससे हमारी प्रायोरिटी क्लियर हो जाती है कि health in the self is number one, उसके बेसिस पे उस, उसको आधार रखते हुए health in the body. तो अगर हमारे मन ही स्वस्थ नहीं होगा तो शरीर को स्वस्थ रखने में प्रॉब्लम आएगी ही। ये बात उससे ध्यान में आती है। नेक्स्ट स्लाइड। इसी तरह ये भी एक health प्रिंसिपल है कि शरीर और ना सेल्फ का कोएग्जिस्टेंस होते हुए ये जो मानव है, ये पूरी नेचर में भी एम्बेडेड है। वो सारी जो मटेरियल यूनिट्स हैं, कॉन्शियसनेस यूनिट्स हैं, सबके साथ इंटरैक्ट करता है, सबके साथ एक रिलेटेडनेस है ही। इसका मतलब ये हुआ कि ह्यूमन बीइंग इन सब में भी भागीदारी है, संबंध भी है। तो हर एक ह्यूमन बीइंग किसी परिवार का हिस्सा है, समाज का हिस्सा है, पूरे नेचर का एक हिस्सा है। तो जब हम स्वास्थ्य की बात करेंगे कंप्लीटनेस में, समग्रता में, तो फिर हमें इसका भी ध्यान रखना होगा। तो फिर क्या पिक्चर बनेगा? नेक्स्ट स्लाइड। तो ये होगा कि हमें दिखेगा कि जब हम स्वास्थ्य की बात करते हैं समग्रता में, तो हमें इन तीनों चीजों पर ध्यान देना होगा। हेल्थी सेल्फ, अपने में स्वस्थ, हेल्थी बॉडी, शरीर में शरीर स्वस्थ, और हेल्थी एनवायरनमेंट, वातावरण स्वस्थ। ये तीन बिंदुओं पर थोड़ी-थोड़ी बात रखेंगे। ज्यादा समय हम टू पर हेल्दी बॉडी पे लगाएंगे, क्योंकि हेल्दी सेल्फ पर हम लोग ऑलरेडी काम कर रहे हैं कुछ हद तक, लेकिन थोड़ी सी बात उस पर रखेंगे। हेल्दी एनवायरनमेंट पे ज्यादा समय नहीं होगा तो हम उसको आगे देखेंगे। नेक्स्ट स्लाइड। तो अभी बात करते हैं थोड़ी सी हेल्दी सेल्फ के बारे में। नेक्स्ट स्लाइड। तो अगर हम देखें अपने अंदर, अब ये स्लाइड थोड़ी सी फर्क लगेगी आपको, may be you know diagrams थोड़ा सा अलग दिखेंगे, बट अगर हम इस पे फोकस करें, ये जो येलो पार्ट है, येलो ब्लॉक, ये सेल्फ को दर्शा रहा है। तो अपने अंदर ये काम हम सुबह मॉर्निंग सेशन में भी कर रहे हैं, यहाँ भी हम देख सकते हैं कि अपने अंदर कुछ क्रियाएं चलती रहती हैं, अपनी कल्पनाशीलता चल रही है, इच्छा विचार आशा चल ही रहा है, इमेजिनेशन। इसके अलावा अपने अंदर एक सहज स्वीकृति भी है, नेचुरल एक्सेप्टेंस। तो जब जब हमारी कल्पनाशीलता नेचुरल एक्सेप्टेंस के, सहज स्वीकृति के लाइन में चलती है, तब तब हमारे अंदर लय, हमारे अंदर एक हार्मनी बनी रहती है और हम सुख, सुखी अपने आप को पाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, हमारे में विश्वास के भाव की एक स्वीकृति है।
लेकिन हर समय हर क्षण हमारा भाव विश्वास वाला नहीं होता। कभी-कभी हमारी कल्पनाशीलता में विश्वास का भाव चल रहा होता है, कभी-कभी अविश्वास का। तो जब जब हमारी कल्पनाशीलता में विश्वास का भाव चलेगा, तब तब हमारे अंदर ये लय होगा, हम सुखी अपने आप को पाएंगे। जब जब हमारे अंदर अविश्वास होगा, हम आप, अपने आप को दुखी पाएंगे। और ये सब अपने अंदर जो चल रहा है, इसका हमारे ऊपर सुख दुख का प्रभाव तो, मतलब वो तो दिख ही रहा है, उसके साथ साथ उसका शरीर पर भी कुछ असर पड़ता है। और उससे शरीर पे क्या असर पड़ता है उसकी भी हम आगे थोड़ी बात करेंगे। तो इसको खोल सकते हैं पूरा स्लाइड को जी। तो इसको हम कहेंगे एक हेल्दी सेल्फ, जिसमें कि हम एक ऐसी ऐसी स्टेट में है अंदर जिसमें कि लय है, जिसमें हार्मनी है, जिसमें हम अपने आप में सुखी अपने आप को पाते हैं। और ये पूरा समय हर क्षण तभी पॉसिबल होगा जब हम पूरे, पूरी ये सृष्टि, पूरा सब कुछ जैसा है उसको वैसा समझ पाए। तो उसी के लिए प्रयास है। आगे बढ़िए, नेक्स्ट स्लाइड। इसी तरह हम देखें कि हमारी सेहत स्वीकृति क्या है कि हम वैसा खाना खाएं जो कि शरीर के लिए पोषक हो। लेकिन हमारी कल्पनाशीलता में क्या ऐसा ही चलता है हमेशा, या कभी-कभी कुछ और चलता है? तो हम पाएंगे कि कभी-कभी हम वैसा खाना खाते हैं जो कि पोषक हो, कभी-कभी हम और टाइप का भी खाना खाते हैं जो टेस्टी तो है बट शायद पोषक ना हो। इसको भी खोल सकते हैं पूरी स्लाइड को। तो जब जब हम वैसा खाना खाते हैं जो पोषक होता है, तो हमारी कल्पनाशीलता है ना नेचुरल एक्सेप्टेंस के लाइन में होती है, इसीलिए हम वैसा खाना खाते हैं। लेकिन कभी-कभी ऐसा भी होता है कि हम टेस्ट के लिए ही कुछ खाते हैं कि भाई हमें तो ये टेस्टी लग रहा है तो हमें यही खाना है। अब इस समय पे हमारी कल्पनाशीलता सहज स्वीकृति की लाइन में नहीं है, तो अपने अंदर ये कॉन्ट्रडिक्शन है। ये जो अपने अंदर कॉन्ट्रडिक्शन है, इसी को हम एक नाम देते हैं स्ट्रेस। और ये स्ट्रेस जो है ये बाहर कहीं नहीं है, ये हमारे अंदर है, हमारे विचारों में, हमारे, अम, मान्यताओं में, है ना, हमारे अंदर जो चल रहा है, हमारा भाव बिगड़ते रहता है। तो उससे, इन सब से भी शरीर पर कुछ तो असर पड़ता ही है।
तो ये जो अपने अंदर जब मन स्वस्थ नहीं तो शरीर भी स्वस्थ नहीं, तो ऐसा चलता है। तो अपने अंदर जब हम स्वस्थ अपने आप को पाएंगे तो फिर कैसा होगा। आगे बढ़ते, नेक्स्ट स्लाइड। जी, तो जब हम अपने आप को स्वस्थ पाते हैं अंदर से, मतलब हमारे अंदर सही समझ है, सही भाव है, और ये भाव हर क्षण रहेगा, तो हमारे अंदर एक ये जो सही भाव है शरीर के प्रति भी रहेगा, फीलिंग ऑफ सेल्फ रेगुलेशन जिसको बोलते हैं। उसके तहत हम एक जिम्मेदारी का भाव रखेंगे शरीर के प्रति, क्योंकि हमें ये समझ में आएगा कि मैं ही हूँ केंद्र में, मुझे ही जिम्मेदारी लेनी है शरीर की। शरीर में तो जो कुछ है जैसा है उसको मैं समझ लूं कैसा चल रहा है, फिर उसके तहत उसको हम कैसे ऐसा you know बने रहने दे सकते हैं, उसको उसमें जो लय है उसको बने रहने दे सकते हैं, उसमें इंटरफियर ना करें, वो हमें दिखाई देगा। तो ये जो जिम्मेदारी है शरीर के प्रति, उसका पोषण, संरक्षण और उसका सही यूज करना, वो हमें ध्यान में रहे। नेक्स्ट स्लाइड, नेक्स्ट स्लाइड कर सकते हैं, शिफ्ट कर सकते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। जी, इसको आगे बढ़ जाते हैं। ये ऑलरेडी ये बातें थोड़ी बहुत हो गई। नेक्स्ट स्लाइड पे जाते हैं। हाँ, तो अभी देखते हैं कि इन सबसे health का कैसा, मतलब वो अगर हमें ये बात समझ में ना आई हो तो कैसे हम गलतियां कर लेते हैं और कैसे health के प्रॉब्लम्स बढ़ते जाते हैं। अभी अगर हम देखें, ये कुछ बीमारियां हैं जो आजकल बहुत प्रेवलेंट हैं। ओबेसिटी, मोटापा, डायबिटीज या शुगर की बीमारी जिसको कहते हैं, हाइपरटेंशन, हाई ब्लड प्रेशर, ये अब बहुत आम हो गई हैं। मैनिक डिप्रेशन, जो मन में ना कुछ चल रहा है। अब इन सब का हमारा अप्रोच कैसा है, हम इसको कैसा देखते हैं? तो आजकल तो कभी-कभी ऐसी भी बातें होती हैं कि मोटापा तो भाई होगा ही, ये तो बॉडी में जो हार्मोन्स होते हैं उससे रिलेटेड होता है, ये तो जेनेटिक होता है, पेरेंट्स वैसे रहे हो तो बच्चे तो होंगे ही। अब हम ऐसा जब सोचने लगते हैं तो ऐसा लगता है कि इसके लिए तो हम कुछ कर ही नहीं सकते, हमें एक हेल्पलेसनेस सी लगती है।
तो क्या हम ऐसा ढूंढ रहे हैं कि कुछ हो जाए जिससे कि भाई मोटापा चले जाए? आजकल बहुत से एडवर्टीजमेंट्स आते हैं, वेट लॉस के बेल्ट लगा लो, बेल्ट लगाओगे तो पेट हिलता रहेगा और वो ना मोटापा कम हो जाएगा। इसी तरह मसाज करने का, या आजकल तो सर्जरी की भी बात होती है। लेकिन अगर हम देखें ये सब चीजें चल नहीं पाती हैं, थोड़ा देर ऐसा कुछ राहत मिलती है लेकिन फिर मोटापा बढ़ जाता है। इसी तरह शुगर की बीमारी, ऐसा भी ना बातें होती हैं कि ये हेरिडिटरी है, जेनेटिक है, पैनक्रियास ठीक से काम नहीं कर रहा है, तो आप क्या करना चाहिए? तो फिर ऐसी बात होती है कि भाई आप रेगुलर टेस्ट कराते रहो, मेडिसिन लेते रहो, टैबलेट्स लेते रहो, चाहिए तो इंसुलिन इंजेक्शन ले लो, लेकिन फिर भी कुछ बात नहीं बनती इससे, क्योंकि जैसे जैसे देखेंगे तो मालूम पड़ेगा कि टैबलेट्स तो बढ़ती जाती हैं, डोजेस बढ़ती जाती हैं, लेकिन ये प्रॉब्लम सॉल्व होता नहीं दिखता, लाइफ लॉन्ग ही बना रहता है। इसी तरह हाई ब्लड प्रेशर, इसमें भी यही बात होती है। और अगर आप देखें कि you know most frequently hypertension अगर आप ढूँढने जाएँगे कि क्यों होता है, अगर आप एलोपैथिक कोई भी किताब उठा के पढ़ेंगे क्यों होता है, सबसे कॉमन जो बोला जाता है वो है इसेंशियल हाइपरटेंशन, जिसमें कि कहा जाता है कि हमें मालूम नहीं क्यों होता है। तो फिर हम क्या ट्रीट कर रहे हैं? अगर हमें पता नहीं किससे हो रहा है तो फिर हम फ्रीक्वेंट टेस्टिंग करके, सॉल्ट कम करके, वॉक करके, मेडिसिन के द्वारा कम कर पाएँगे क्या? ये भी एक क्वेश्चन मार्क रहता है। इसमें भी पाया गया है कि मेडिसिन बढ़ते जाते हैं, हाई ब्लड प्रेशर कम नहीं होता या इतना अच्छे से वो कंट्रोल में नहीं आता। इसी तरह मैनिक डिप्रेशन के लिए भी कहा जाता है, भाई जो न्यूरॉन्स हैं ब्रेन में वो फायर ऐसे कर रहे हैं तो ऐसा रिस्पॉन्स हो रहा है, बट वो बात पूरी पड़ती नहीं है। इसलिए हम मेडिसिन शरीर को दे रहे हैं लेकिन प्रॉब्लम से कहीं और है, प्रॉब्लम सेल्फ में है। अब हम देखें कि अगर हमें ये हेल्पलेसनेस का अप्रोच आता है तो हम जिम्मेदारी नहीं ले पाते। अगर हम ये देख पाएं कि भाई प्रॉब्लम तो सेल्फ में है, लाइफस्टाइल का प्रॉब्लम है, ये हमारा जो दिनचर्या है उसमें भी कुछ प्रॉब्लम है, कुछ जो हम खान पान कर रहे हैं उसमें भी प्रॉब्लम है, तो फिर हमें ये दिखता है कि हाँ भाई इसको तो हम ठीक कर सकते हैं, लेकिन ठीक क्या है वो भी नहीं समझ में आता, क्योंकि आए दिन पेपर में एक कोई खबर निकलती है कि भाई ये वाली चीज़ अच्छी है, ओट्स अच्छे हैं health के लिए, ओट्स खाओ। नेक्स्ट डे निकलेगा कि कुछ और है ना, कॉफ़ी की कितनी बार बातें हुई हैं, कॉफ़ी अच्छा है health के लिए अच्छा है, फिर कभी आता है कॉफ़ी खराब है, तो वो पूरा कंफ्यूजन बना रहता है। चाय के लिए भी ऐसा ही।
तो क्या करना चाहिए, कैसा स्वस्थ लाइफस्टाइल हो, क्या इंटेक हो हमारा, हम क्या अंदर लें ताकि स्वस्थ रह सकें। ये जब हम जान पाते हैं और इसको ठीक कर पाते हैं तो वो जो disease है वो चले ही जाती है, अपने आप ही चले जाती है। कोई उसको टेस्टिंग करना वो सब जरूरी नहीं पड़ता। तो अपने अंदर स्वास्थ्य, ये सबसे पहला एफर्ट है, इसके ऊपर हम काम कर ही रहे हैं। आगे बढ़ते हैं। अब आया health of the body, शरीर का, शरीर में स्वस्थता। आगे बढ़ सकते हैं। तो अगर हम शरीर को देखें तो शरीर ऑलरेडी अपने आप में एक कंप्लीट यूनिट है, एक ऑर्डरली सिस्टम है। उसके अंदर बहुत से माइक्रोब्स हैं। जितने हमारे जो ह्यूमन सेल्स हैं, जो बोलते हैं ना बॉडी में इतने सेल्स हैं, उससे कहीं ज़्यादा बहुत से माइक्रोब्स हैं, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स। और देखा तो देखा जाए तो ये सब आपस में एक तालमेल में काम कर रहे हैं। ये सब मिलके जो सेल्स हैं टिश्यूज बनाते हैं, ऑर्गन्स बनाते हैं, ऑर्गन सिस्टम्स बनाते हैं। फिर ये जो शरीर है, ये जो पूरा वातावरण है उसके साथ में भी तालमेल रख के चल रहा है। वो कैसे चल रहा है, जैसे जैसे हम समझेंगे हमको ये भी समझ में आएगा कि हमारा क्या रोल है, है ना। अभी आगे थोड़ी सी बात करेंगे जब हम ना क्या ये जो एक्टिविटीज हैं, हमारा क्या रोल है इसमें, वो थोड़ी सी बात होगी तो वो थोड़ा क्लियर होगा इस बारे में। नेक्स्ट स्लाइड पे आए। तो बॉडी तो ऑलरेडी एक ऑर्गेनाइज सिस्टम है, तो फिर मेरा क्या रोल है, सेल्फ का क्या रोल है? मुझे वो जिम्मेदारी लेनी है बॉडी के लिए। क्या जिम्मेदारी? कि जो बॉडी में health है उसको मैं कैसे मेंटेन करूं। अब आप देखें, जब बच्चा पैदा होता है 99% बच्चे स्वस्थ ही पैदा होते हैं, लेकिन आगे जाके हम ही लोग ना बिना समझे उस शरीर पर बहुत से एक तरह से इंसल्ट या क्या बोलना चाहिए, उस पर हम बहुत जोर डालते हैं और उस पर बिना समझ के हम बहुत से बहुत सी चीज़ें नासमझी में करते हैं उसके साथ, जिसके वजह से बॉडी का जो इनहेरेंट जो स्वस्थता थी वो खराब होती जाती है। तो हमें क्या करना है स्वस्थ रहने के लिए, तो कुछ चीज़ों पर ध्यान जाए। एक तो हमारा इंटेक, हम क्या अंदर ले रहे हैं, हमारा डेली रूटीन, हमारा दिनचर्या कैसा है, क्या हम न, बाहर नेचर के साथ कुछ इंटरेक्शन कर रहे हैं, कुछ लेबर है क्या, कुछ एफर्ट कर रहे हैं, ज़मीन के साथ कुछ काम कर रहे हैं, पौधे लगा रहे हैं, कुछ कर रहे हैं।
क्या हम शरीर का मूवमेंट किसी तरीके से भी कर रहे हैं, एक्सरसाइज कुछ हो रही है क्या? और एक पॉइंट है जो कि हम आ, हमारे बैकग्राउंड से, ट्रेडिशन से हमें बहुत सारा इसका मतलब वो मिला है, एक तरह से एक हम लकी हैं कि हम ना ऐसे देश में रहते हैं जहाँ पर इतना सब ऑलरेडी किया गया है स्वास्थ्य के ऊपर काम। हम उस पर ना उस पूरे खजाने में देखें तो बहुत कुछ है। तो उसी के तहत ये पोस्चर्स जो कि जैसे योगा है, जैसे कि प्राणायाम है, ब्रीदिंग का रेगुलेशन, उन सबसे मतलब अपने स्वस्थता में भी फर्क दिखेगा और शरीर में तो दिखेगा ही। अगर इन सबसे हम नहीं कुछ कर पाए तो फिर आगे देखेंगे मेडिसिन ट्रीटमेंट की बातें। लेकिन आज हम कोशिश करेंगे कि सिर्फ ये इनटेक और डेली रूटीन, इस पे थोड़ी सी बात करेंगे, बाकी चीजें और कभी। नेक्स्ट स्लाइड। तो जब हम बात करते हैं इनटेक, हम अंदर क्या ले रहे हैं, तो अगर हम देखेंगे हमारा पूरा जो भी इंटरेक्शन है बाहर के साथ, वो सिर्फ और सिर्फ हमारे जो बॉडी के सेल्स, सेंस ऑर्गन्स हैं उनके थ्रू हो रहा है ना। हमारी आंखों के थ्रू हम देखते हैं, कानों के थ्रू सुनते हैं, नाक से सांस लेते हैं ना, हम ये हाथों से टच करते हैं। तो इस तरीके से हम देखेंगे कि जो भी कुछ बाहर चल रहा है उसको हम वो उसकी सूचना हमें कैसे मिलती है, तो हमारे सेंस ऑर्गन्स के थ्रू। तो इनटेक जब हम बोलते हैं हम अंदर क्या ले रहे हैं, हम सोचते हैं खाना, खाना तो है ही, साथ में पानी, साथ में हवा, साथ में धूप, सनलाइट, है ना। और उसके अलावा जो भी कुछ बाहर चल रहा है उसके रिस्पॉन्स में या रिएक्शन में अपने अंदर भी कुछ चल रहा होता है, है ना। तो बाहर कुछ चेंज हुआ, उसका प्रभाव हमारे ऊपर पड़ता है। तो अभी तो ऐसा ही है, जब तक हम पूरी तरह चीजों को समझ नहीं पाएंगे, पूरी तरह ये नहीं देख पाएंगे कि ये बाहर के प्रभाव हैं, हम अपने अंदर में कैसे स्थिर बने रहें, कैसे सुखी रहें, तब तक तो ये चलता ही रहेगा। तो अगर हम देखें कि हमें अंदर क्या लेना है, अब ये जो ना हवा है, धूप है, ये सब तो कुछ हद तक जा ही रहा है, है ना। पानी, खाना, तो अभी थोड़ी सी खाने की बात करेंगे और फिर दिनचर्या पे जाएंगे। बट बहुत सा है मटेरियल, आप बुक को रेफर करेंगे तो आपको पूरे डिटेल्स उसके मिल जाएंगे। तो खाने को देखें तो खाना कैसा होना चाहिए भाई, न्यूट्रिशियस तो होना ही चाहिए, शरीर के लिए पोषक होना चाहिए, डाइजेस्टेबल भी होना चाहिए, हम डाइजेस्ट कर पाएँ उतना ही खाएं। अगर हम बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में खाते हैं तो हजम नहीं होता, टेस्टी तो होता, मतलब हम उस पर तो ध्यान जाता ही है हमारा। एक और चीज़ जो हम अक्सर ध्यान नहीं देते हैं वो ये है कि जो भी हम खा रहे हैं, अब बॉडी में डेफिनेट रिकग्निशन एंड फुलफिलमेंट है। जितना भी कुछ हम ले रहे हैं, बॉडी को जितने की भी नीड होती है उतना वो रख लेता है, और जिसकी भी नीड नहीं होती है वो उसको अलग कर देता है। और ये जो अलग होता है जिसकी शरीर को आवश्यकता नहीं है, वो फिर बॉडी से बाहर जाता है, मोशन के फॉर्म में, यूरिन के फॉर्म में, पसीने के फॉर्म में, सांस के थ्रू एंड सो ऑन। तो हम ऐसा खाना खाएं जिससे कि जो अनवांटेड मटेरियल है, जो वेस्ट है, वो बाहर आ जाए इजीली, ज़्यादा देर अंदर ठहरे नहीं, क्योंकि अंदर ठहरेगा तो शरीर के लिए तो हानिकारक होगा ही। तो कैसा खाना खाएं जो वेस्ट जिसमें कि बाहर आ जाए, उसको हम कहेंगे फाइबर रिच फूड। फाइबर यानी जैसा कि फल सब्जी इसमें पाया जाता है, जिसमें खूब रेशा टाइप होता है, जिससे कि जो भी वेस्ट है वो धीरे धीरे अपनी आंतों से नीचे जाता है और बाहर आ सकता है। और भाई क्योंकि अगर देखें तो एक ये भी एक प्रपोजल है कि पूरा सब जो ये सृष्टि में दिख रहा है ये अल्टीमेटली पांच तत्वों से बना है। ये भी एक प्रपोजल है, ये अपने ट्रेडिशन में कहा भी जाता है कि अब ये जो पांच तत्व हैं इसमें जैसे हवा, पानी ना, आग बोलते हैं तो आग का रिप्रेजेंटेटिव है धूप, सनलाइट, है ना। अर्थ, अर्थ यानी ये जो मड या जो एक तरह से एक मोर जो ग्रॉस काइंड ऑफ एक तत्व है वो, एंड अल्टीमेटली स्पेस, जो कि ऑलरेडी उसकी बात यूएचबी में भी हो चुकी है, मैं ज़्यादा नहीं उस पर बात करूंगी, जो ऑलरेडी व्यापक है, सब जगह है, वो भी एक ना, ये सब मिलके जो भी बना है इस सृष्टि में, तो शरीर में भी ऐसा दिखेगा कि ये सब चीजें हैं ही, और हमें जब तक शरीर इन सब चीजों से कांटेक्ट में रहेगा तब तक शरीर में स्वस्थता की तरफ वो हेल्प करेगा। तो जैसे फ्रेश एयर है, सनलाइट है ना, धूप है, ये सब चीज़ों का एक्सपोजर शरीर का होना बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज प्रॉब्लम्स आएंगे। इसको भी हम थोड़ी आगे जब हम दिनचर्या की बात करेंगे उसको और डिटेल में बात करेंगे। तो खाना नरिशिंग होना चाहिए, पोषक होना चाहिए बॉडी के लिए। कितना खाना है जो कि हजम हो पाए, उसके लिए हम देखें कि ऐसा कहते हैं कि पेट जितना बड़ा है ना, उसमें वन थर्ड खाना आ जाए कुछ, और फिर कुछ हवा के लिए जगह हो ताकि अच्छे से मिक्सिंग हो पाए। अगर आप जैसे मिक्सी में खाना डालते हैं, अब अगर हमने पूरा ऊपर तक भर गया, सपोजिंग आप नारियल पीस रहे हैं, सूख गया है, आपने पूरा सूखा नारियल उसमें भर दिया, तो मशीन चलाएंगे, मिक्सी चलाएंगे तो चलेगी क्या? हाँ या नहीं में जवाब दे सकते हैं चैट में। मिक्सी चलेगी क्या? यस नो। अगर हमने नारियल, सूखा नारियल पूरा ऊपर तक भर दिया, नहीं चलेगी। अगर हमने थोड़ा जगह छोड़ दी, उसमें थोड़ा पानी डाल दिया, फिर बंद किया, ऊपर तक नहीं भरा, थोड़ा पानी डाल दिया और फिर बंद करके चलाया, अब चलेगी कि नहीं? हम्म, अब चलेगी। तो ऐसा ही अपने अंदर भी है, जब हम कुछ बहुत सूखा खा लेते हैं, पानी नहीं पीते, मतलब इतना भर जाता है पेट बिल्कुल ऊपर तक, कभी-कभी लगता है ना गले तक खा लिया, पानी की जगह नहीं है, हवा की जगह नहीं है, अब क्या होगा? वो पूरा जो मिक्सिंग होना है डाइजेशन के लिए वो नहीं होगा। तो हम उतना ही खाएं जितना शरीर की रिक्वायरमेंट है, ये ध्यान रखते हुए कि थोड़ा लिक्विड के लिए भी जगह छोड़ें, थोड़ा हवा के लिए भी जगह छोड़ें ताकि मिक्सिंग हो पाए। सिमिलरली हमारा जो एज के हिसाब से, फिजिकल एक्टिविटी के हिसाब से हम कितना खाते हैं, वो हम उस पर हमारा ध्यान जाए। एज बढ़ गई लेकिन वैसा ही खा रहे हैं जितना टीनेज में खा रहे थे, तो हजम नहीं होगा। पहले बहुत एक्टिव थे, बहुत खेलते कूदते थे, अब घर पे बैठते हैं या डेस्क पे बैठ के काम करते हैं, एक्टिविटी कम हो गई, खाना उतना ही खा रहे हैं, मोटापा बढ़ जाएगा, प्रॉब्लम आएगा। तो वो सब ध्यान देते हुए हमें देखना है। वेस्ट जो एक्सक्रीटेबल होता है उसके लिए हम फाइबर रिच फूड्स खाएं। तो देखेंगे कि जितने भी ये जो रॉ फूड्स हैं ना, सैलेड्स हैं, फल हैं, ये सब बहुत फाइबर रिच हैं, तो हम उनको लें। तो थोड़ी सी बात करेंगे हम कुछ फूड्स की। एक ध्यान में रखेंगे कि जब हम उसका फॉर्म चेंज करते हैं तो उसका गुण भी चेंज हो जाता है। इसका एग्जाम्पल मैं आपको देती हूँ, नेक्स्ट स्लाइड पे जाते हैं।
जैसे कि आप देखें अनाज जो है, अब अनाज को हम कितने सारे फॉर्म्स में खाते होंगे। गेहूं को ही देखें, है ना। एक तो होता है कि हम किसी भी अनाज को या किसी भी दाल को हम उसको अंकुरित करके खाते हैं, है ना। वो शरीर के लिए बहुत ही बेनिफिशियल, अच्छा रहता है स्वास्थ्य के लिए। अब इसमें क्या हुआ, जो दाल या जो ग्रेन था, जो अनाज था, उसको हमने फिजिकल ऑर्डर में लिया, उसको पानी में भिगा के उसको अंकुरित किया। अब वो फिजिकल ऑर्डर से बायो ऑर्डर हो गया। अब देखें तो शरीर भी बायो ऑर्डर का ही एक एक फॉर्म है जो कि ज़्यादा कॉम्प्लेक्स फॉर्म है। ये हमने यूएचबी में भी पढ़ा है, आप इस पर और गौर कर सकते हैं, यानी प्रपोजल की तरह ले सकते हैं, एक प्रस्ताव की तरह। तो जब हमने किसी चीज़ को अंकुरित किया, अब ये शरीर के लिए और उसके लाइन में आ गया, उससे सिमिलर हो गया, तो अब उसका अलग ही फायदा होगा ना, और बेनिफिशियल होगा शरीर के लिए, तो वो सबसे अच्छा रहेगा। इसी तरह वीट ग्रास है ना, हमने गेहूं को सॉइल में डाल दिया और उसका घास उग गया, उसको खा लिया, उसके भी बहुत फायदे होते हैं। लेकिन सपोजिंग हमने गेहूं ऐसे ही ले लिया और उसको हम ऐसा साबुत तो नहीं खा पाते हैं, तो हमने उसको मोटा पीस लिया, दलिया बना दिया, ठीक है, वो भी एक तरीका है। उसमें थोड़ा जो स्प्राउटेड जो ग्रेन था उससे कम पोषक होगा वो। उसको हमने और पीस लिया, फाइन कर लिया, आटा बन गया, छान दिया उसको, उसका जो बोकर या क्या बोलते हैं वो फाइबर वो निकल गया, अब ये फाइन आटा रह गया। अब ये खाया तो ये और कम पोषक होगा। इसको हमने और प्रोसेस कर दिया, सूजी बन गया, अब ये और कम पोषक हो गया। उसको हमने और प्रोसेस कर दिया, मैदा बना दिया, अब उसमें कुछ भी पोषण बाकी बचा नहीं, कुछ भी पोषक करने लायक, उसमें सिर्फ सिर्फ टेस्ट ही है और तो कुछ न्यूट्रिशन वैल्यू गई। अब ये सेम वीट गेहूं से सब चीजें बनी, लेकिन हम देखेंगे कि इस फॉर्म में कुछ ज्यादा फायदा नहीं है इसका। इसी तरह देखें तो हम खाने में क्या खा रहे हैं उससे शरीर को नुकसान हो रहा है, फायदा हो रहा है, हम इस पर ध्यान रखें। तो दालें जो खा रहे हैं, अब इसी तरह उनको स्प्राउट किया, बढ़िया, उससे कम उसको पूरा पूरा ना साबुत साबुत पका लिया, जैसे कि साबुत दालें, लेकिन हम उसको स्प्लिट करके, कट करके उसको ना छिलके वाली दाल जिसको बोलते हैं, आधा स्प्लिट की हुई दाल, वो खाया, ठीक है, उसमें थोड़ा कम न्यूट्रिशन मिलेगा। फिर हमने धुली दाल प्रोसेस किया, जो कि पूरा कवर ही हटा दिया और सिर्फ धुली दाल रह गई, छिलका विलका सब निकाल दिया, फाइबर गया, न्यूट्रिशन गया, अब ना न्यूट्रिशन बहुत कम हो गया उससे। सिमिलरली वेजिटेबल्स को, जो फ्रेश वेजिटेबल्स हैं, जो जिस एरिया में हम रहते हैं वहाँ मिलती हैं, सीजन के हिसाब से होती हैं, उनको हमने खाया तो शरीर में फायदा होगा। लेकिन हमने वैसी खाई जो कि यहाँ नहीं मिलती या सीजन के लिए, सपोजिंग अब जैसे गोभी है, गोभी हीटिंग होती है, आप देखेंगे जो जो विंटर की सब्जियां हैं ना, जो विंटर में ही ज़्यादा आती थी, आजकल तो सब कुछ सब जगह मिल रहा है मार्केट में, क्योंकि हम अपने टेस्ट के हिसाब से बहुत कुछ उगा रहे हैं, you know, पूरे साल भर। लेकिन अब अगर आप कुछ मे बी बीस साल पहले जाके देखते तो दिखेगा कि विंटर में कुछ खास सब्जियां नेचुरली ग्रो करती हैं, समर में कुछ और। तो समर में ज़्यादातर वो वाली सब्जियां उगती हैं जिनमें खूब पानी होता है, क्योंकि शरीर को उसकी ज़रूरत है, सूखा होता है बाहर, तो वो टाइम में लौकी, तुरई, ये सब खाना बहुत अच्छा है। विंटर में ठंडी है बाहर, शरीर को गर्मी चाहिए, ऐसी सब्जियां इजीली उग जाती हैं जो कि जिनसे गर्मी आती है, जैसे कि गोभी है, गाजर है, बीन्स है, ये सब विंटर वेजिटेबल्स हैं। तो हम सीजन के हिसाब से खाएं और जब उनको पकाएं तो उनको धोया, उनको फिर कट किया। अगर हम पहले कट कर देते हैं और फिर धो देते हैं तो सारा कुछ तो पानी में बह गया जो हमने ना उसका जो न्यूट्रिशन वैल्यू था। फिर जब हम उसको पकाएं तो हल्की आंच पर पकाएं, बहुत ज़्यादा ना पकाएं, है ना। और जो जैसे मूली है, गोभी है, इन चीज़ों के हम पत्ते फेंक देते हैं, बीटरूट है, पत्ते उठा के फेंक देते हैं, वो पत्ते ही बहुत न्यूट्रिशियस हैं, वो पत्तों में ही बहुत फाइबर है, उसको भी साथ में जोड़ें, उसको भी सब्जी में डाल दें, है ना। ये सब बातें। फ्रूट भी है, फ्रेश फ्रूट जो हमारे एरिया का हो, सीजन का हो, उसको खाएं और उसको डायरेक्ट खाएं। उसको हम जूस बना के छान के ले लेते हैं तो फाइबर हमने फिर हटा दिया, है ना। उसमें आजकल बहुत सारे पेस्टिसाइड्स वगैरह आ रहे हैं, तो उसको थोड़ा सा बेकिंग सोडा या नमक का पानी लेके उसमें भिगा के रखें थोड़ी देर और फिर उसको अच्छे से ना रनिंग वाटर में धो लें, तो वो थोड़ा कम हो सकता है, कुछ मात्रा उसकी कम हो सकती है। दूध को देखें तो दूध भी I don't know आपको फेमिलियरिटी होगी कि नहीं, ए टू और ए वन मिल्क की बात है।
तो दूध में ए टू मिल्क, जो देसी गाय का दूध होता है उसको ए टू मिल्क कहा जाता है। बहुत सी साइंटिफिक स्टडीज हुई हैं कि ये वाला जो दूध है ये शरीर के लिए पोषक होता है, न्यूट्रिशियस होता है। ए वन मिल्क जो कि जैसे कि जर्सी काउ, इस टाइप के काउज का मिल्क है, वो शरीर के लिए हानिकारक होता है। उसका लिंकेज है एथेरोस्क्लेरोसिस, हार्ट डिजीज, ये सब के साथ। तो एक तो ये कि हम देखें कि ए टू मिल्क ही लें, है ना, जहाँ तक हो सके देसी गाय का दूध। अम, अगर हम देखें, हम लेते हैं उसके डिफरेंट फॉर्म्स लेते हैं ना, दही है, दही थोड़ा सा ज़्यादा डिफिकल्ट होता है डाइजेस्ट होने को, हर कोई नहीं डाइजेस्ट कर पाता, तो उनके लिए बटर मिल्क एक अच्छा ऑप्शन है। बटर मिल्क में बहुत से जो शरीर के लिए, पोषण के लिए जो चीज़ें चाहिए, न्यूट्रिशन वैल्यू उसमें काफ़ी है, और साथ में उसको हजम करने में भी आसानी होती है। इसी तरह जब हम दही बनाते हैं तो फ्रेश दही जो जब सेट किया तभी खाएं, उसको फ्रिज में रखा तो अगेन उसका थोड़ा फॉर्म चेंज हो जाता है। पनीर हम खाते हैं वो थोड़ा हैवी होता है डाइजेस्ट करने को, क्योंकि पनीर में पूरे जो मिल्क सॉलिड्स हैं वो एकदम ना कॉन्सेंट्रेटेड फॉर्म में है, और जब हम पनीर बनाते हैं तो हम पनीर का पानी फेंक देते हैं, वो तो बहुत न्यूट्रिशियस चीज़ है, उसको ना फेंकें, उसको आटे में डाल लें, गूंद लें उसको, नहीं तो ऐसे ही पी लें, वो डाइजेशन के लिए बहुत बेनिफिशियल होता है। घी को देखें, अब घी ए टू मिल्क का घी बनाएं सही तरीके से, जिसको बोलते हैं बिलोना मेथड, उसका ना मलाई को लेके उसको दही का जाग लेके दूध लेके उसको जमा देना, फिर वो दही को लेके उसको ना आ, आ, उसको फेंटना और फिर उसमें से मक्खन निकालना, फिर वो मक्खन को घी में बनाना, वो राइट प्रोसेस है। तो वैसा करें और खाएं, वो बहुत बेनिफिशियल है health के लिए। ऑयल्स, ऑयल्स में भी रिफाइन ना करें, उसको बहुत प्रोसेस्ड ऑयल ना लें, रिफाइंड ऑयल से दूर रहें, उससे भी बहुत नुकसान होता है शरीर को। क्यों हमने फिर उसको बिना समझे ठीक से कि कैसे उसको ठीक रखें, हमने कुछ प्रोसेस कर दिया उसमें। उल्टा अगर हम उसको कोल्ड प्रोसेस, कोल्ड प्रेसिंग करें ना, जैसे कच्ची घानी का सरसों का तेल, जैसे कोकोनट ऑयल भी आजकल इतनी अवेयरनेस आ गई है कि मार्केट में आपको हर तरीके का ऑयल कोल्ड प्रेस्ड फॉर्म में मिलेगा, वो health के लिए बेटर है, स्वास्थ्य के लिए बेटर है। रिफाइंड से दूर रहें। नट्स और सीड्स हैं, इसमें खूब सा जो एनर्जी है और जो न्यूट्रिशन है वो पैक्ड है, उसको ओवरनाइट भिगा के थोड़ी मात्रा में लें नेक्स्ट मॉर्निंग, बहुत फायदा करेगा। ज़्यादा खाएंगे तो फिर वो हजम नहीं होगा।
इसी तरह स्वीटनर्स जो हैं, रिफाइंड शुगर से दूर रहें। नॉर्मल जो नेचुरल स्वीटनर्स हैं जैसे कि शहद है, गुड़ है, खजूर है, इनको यूज़ करें तो नुकसान नहीं होगा। डायबिटीज़ में भी कर सकते हैं, कोई नुकसान नहीं होगा। नमक है, इसको भी processed white salt, table salt जो जिसके नाम से वो बेचा जाता है, वो ना लेके natural rock salt, Himalayan salt जिसको बोलते हैं, सेंधा नमक, वो यूज़ करें, काला नमक यूज़ करें, उससे शरीर को ज़्यादा फायदा होगा। नेक्स्ट स्लाइड। कुछ थोड़ी सी बात रखना चाह रही हूँ about plant based and animal based foods. तो इस पे मैं ज़्यादा समय नहीं लगाऊंगी, मैं जस्ट इतना कहना चाह रही थी कि जो वेजिटेरियन फूड्स हैं, प्लांट बेस्ड फूड्स, वो हमारे शरीर के लिए ज़्यादा लाभदायक होते हैं। और इसको आप और अच्छे से मैं एक नाम दूंगी, एंड लास्ट स्लाइड में कुछ नाम दिए हैं, उसमें है एक डॉक्टर हैं मिल्टन टी मिल्स, उन्होंने इस पर बहुत काम किया है और उन्होंने ये बहुत डिटेल में ये पूरा स्टडी करा है कि जो कार्निवरस एनिमल्स होते हैं, जो ना जो नॉन वेजिटेरियन, क्या बोलना चाहिए, जो और दूसरे छोटे एनिमल्स को खाते हैं, तो उनकी जैसी आंतें होती हैं, उनका जैसा पूरा डाइजेस्टिव सिस्टम का मेक है वो एक प्रकार का है। और जो जो ये घास फूस जो खाते हैं, जैसे गाय हैं ये सब, तो इनका जो आंतें हैं और इनका जो पूरा डाइजेस्टिव सिस्टम है वो एक प्रकार का है। और जो मानव का डाइजेस्टिव सिस्टम है वो बहुत कुछ ये जो घास खाने वाले जो जानवर है ना उनसे मिलता जुलता है। तो इस तरह से हम देख पाएंगे कि हमारे जो डाइजेस्टिव सिस्टम है उसका डिजाइन ही इस तरह का है कि हम प्लांट बेस्ड खाना खाएं। फॉर इंस्टेंस, जैसे कि हमारी आंतें बहुत लंबी हैं, 22 टू 30 फीट लॉन्ग। अब इसमें अगर हम फाइबर रिच फूड नहीं खाएंगे, सब्जियां नहीं खाएंगे, फल नहीं खाएंगे, तो इसमें से जो न्यूट्रिशन है वो तो मिल गया, लेकिन जो वेस्ट है वो अंदर ही फंसा रहेगा, इंटेस्टाइन्स में चिपका रहेगा और उससे फिर आगे जाके बहुत बीमारी होगी। लेकिन हम फाइबर रिच फूड्स खाएं तो ये सारा निकल जाएगा। लेकिन हमारे आंतें इतनी जो लंबी है, अगर हमने मीट और इस टाइप का खाया उसमें जीरो फाइबर है, तो फिर वो वहीं जाके बना रहेगा और प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। नेक्स्ट स्लाइड। मैं थोड़ा जल्दी जल्दी जा रही हूँ, लेकिन आ, आपको क्वेश्चंस होंगे तो एक दस मिनट में हम लोग ले लेंगे। ठीक है, तो अगर हम अपनी दिनचर्या को देखें तो दिनचर्या में पूरा जो सिस्टम है कैसे चलता है, जैसे अब बाहर देखें तो सुबह के टाइम सूरज उगता है, धूप होती है, धीरे धीरे तेज धूप होने लगती है, शाम को सूरज ढलने लगता है, ठंडा हो जाता है थोड़ा, ऐसा चलता है। तो इस सबसे पौधों में, हवा में कुछ फर्क दिखता है। तो इसी तरह शरीर में भी बहुत सारे चेंजेस हो रहे हैं जो कि शायद हम देख पाएं, शायद ना देख पाएं। थोड़े से इन चेंजेस को हम उनकी बात करेंगे। नेक्स्ट स्लाइड देखें तो अगर मतलब हम ये देखें कि अर्ली राइजिंग की बात होती है ना, सुबह जल्दी उठे, कब उठे, ब्रह्म मुहूर्त की बात होती है। ब्रह्म मुहूर्त क्या होता है? तो ब्रह्म मुहूर्त अगर देखें तो रात को फिफ्टीन मुहूर्त में डिवाइड किया गया, तो जो लास्ट बट वन मुहूर्त होता है वो टाइम में उठना बेस्ट है। मोटा मोटी ये है कि सूरज उगने के डेढ़ घंटे पहले के करीब हम लोग उठ जाएं। क्यों उठ जाएं? तो ब्रह्म मुहूर्त ये मतलब नहीं कि किसी भगवान को प्लीज करने के लिए हम उठ रहे हैं। ब्रह्मा यानी क्रिएटर, मुहूर्त मीनिंग टाइम। तो मेरे लिए, हर किसी के लिए ये बेस्ट टाइम है। हमारी जो क्रिएटिविटी है हमारे अंदर, उसके लिए ये बेस्ट टाइम है। क्यों बेस्ट टाइम है? क्योंकि एक तो इस टाइम इस टाइम पे शोर ये सब नहीं होता, हम प्लानिंग कर सकते हैं, हम ध्यान दे सकते हैं, अलर्ट होते हैं, सो के उठे होते हैं, है ना। और इस टाइम पे नेसेंट ऑक्सीजन जो है एटमॉस्फेयर में, वो बेस्ट, मतलब वो इस तरीके इतना क्वांटिटी में होता है कि शरीर के लिए बहुत अच्छा होता है, ताकि हम अलर्ट रह पाएँ, हमारी एनर्जी लेवल हाई हो पाए, हमारी जो इम्यूनिटी है वो बढ़ी रहे। बट इसका और डिटेल बाद में आप बुक में देख सकते हैं। नेक्स्ट स्लाइड। फिर सुबह उठ के क्या करें दिनचर्या में? ऑब्जर्विंग, बॉडी को ऑब्जर्व करना, अंदर क्या चल रहा है, रात में नींद अच्छी आई नहीं आई, टायर्ड लग रहा है क्या, टेंशन लग रहा है क्या, है ना। पूरे बॉडी में एक मतलब मेंटली उसको थोड़ा सा जांच लें, मसल्स में रिलैक्सेशन है, टेंशन है, लगता है खाना हजम हो गया या कुछ गैस है, कहीं दर्द है, कुछ खट्टे डकार आ रहे हैं, ब्रीदिंग पैटर्न कैसा है, मन में क्या चल रहा है, ये सब देखें, है ना। फिर नेक्स्ट स्लाइड। सुबह उठ के क्या करना चाहिए, तो ये हो गया ऑब्जर्वेशन। फिर अर्ली मॉर्निंग उसको हम बिफोर सनराइज उठ जाएं और गर्म पानी पिएं। क्यों गर्म पानी पिएं? अब आप इसको देखेंगे अगर तो ये भी बहुत साइंटिफिक, आप इस स्लाइड में देखेंगे तो आपको दिखेगा ये जो पूरा जो सर्कल है इसमें डिवीजन किया हुआ है, वात कफ पित्त ये सब लेबल किया हुआ है। अब ये, अम, एक तरह से जो एनवायरनमेंट में कंडीशंस हैं उनके बारे में बता रहा है ये जो वात कफ पित्त। ऐसा ही अपने शरीर में भी ये कॉम्बिनेशंस होते हैं। वात मतलब जो एयर से लिंक्ड है, एयर और स्पेस, जो पांच चीजें बात हुई थी, एयर और स्पेस का कॉम्बिनेशन को वात बोलते हैं। वात विंड से रिलेटेड है। विंड की क्या क्वालिटीज हैं? ड्राई होता है, ठंडा होता है। तो इस समय पे जब हम उठते हैं, ये वात टाइम में शरीर में भी ये वात प्रिडोमिनेंट है, तो उस समय पे कुछ गर्म, कुछ लिक्विड जो कि वेट हो, ड्राइनेस को कम करने के लिए, वो हम ले सकते हैं। इसी तरह आप देखेंगे, आप नीचे जाएं उसके ऑपोजिट देखेंगे, वात टाइम इवनिंग में भी है, two P M to six P M. और आप नोट करो कि इसी टाइम पे अक्सर मोस्ट कल्चर्स में चाय पी जाती है। तो एक तरह से कुछ वार्म कुछ लिक्विड दिया जा रहा है। चाय ही लेना जरूरी है ऐसा नहीं है, कुछ भी आप वार्म लेंगे तो वो काम करेगा उस, उस चीज के लिए, है ना। एक मोटा मोटी एक जस्ट उसके लिए। फिर क्लेंजिंग के लिए, है ना, क्लेंजिंग में क्या, तो जो अगर हम देखें तो जो बाउल मूवमेंट होती है सुबह, एक नेचुरल अर्ज होता है, उसको स्टॉप नहीं करना चाहिए। कभी-कभी हम लोग बाहर होते हैं, कहीं होते हैं, तो ऐसा लगता है कि अभी बाथरूम नहीं जा सकते, तो अपने आप को रोक लो, ऐसा ना करें। सुबह उठ के ये गर्म पानी पियेंगे तो एक नॉर्मल प्रोसेस में बाथरूम भी जा सकते हैं। बच्चे अक्सर करते हैं, उनको स्कूल ना फटाफट फटाफट हम जल्दी रेडी करके भगा देते हैं स्कूल, तो वो कभी-कभी बाथरूम नहीं जा पाते हैं, तो फिर वो स्कूल में फिर जाना पसंद नहीं करते। ये तो खैर बच्चों की बात है, बट कभी-कभी एडल्ट्स भी होके भी हम इतना आउटसाइड एक्टिविटीज में बिजी हो जाते हैं, हम ये सब इस पे ध्यान नहीं जाता। तो सुबह उठ के ब्लड सर्कुलेशन भी बढ़ जाता है इंटेस्टाइन में, हमारा जो मूवमेंट है इंटेस्टाइन्स का वो भी बढ़ जाता है। सो एक नॉर्मल प्रोसेस में ये स्मूथली हो पाता है। नेक्स्ट स्लाइड। और भी क्लेंजिंग प्रोसेसेस हैं, सिर्फ बाउल मूवमेंट के नहीं, और भी जो हैं, जैसे आईज में, नाक में, आप देखेंगे कि सुबह के टाइम उठते हैं तो नाक में से जो भी कुछ ना म्यूकस वगैरह वो इजीली निकलता है। ये सब क्लेंजिंग प्रोसेसेस चल रहे होते हैं बॉडी में। आप इसमें साइकिल में देखेंगे तो ये कफा टाइम है, six A M to ten A M. ये टाइम में शरीर में से पूरे टॉक्सिन्स और ये सब निकल रहे हैं, मोस्टली सब बाहर आ रहा है। वो टाइम में हम थोड़ा हल्का खाना खाएं, इसलिए ब्रेकफास्ट लाइट हो, ताकि हम खाने में इतनी एनर्जी ना स्पेंड करें। ये सब जो बॉडी में चल रहा है उसको एड करने के लिए, उसको हेल्प करने के लिए, है ना। तो ये सब डिटेल में मैं नहीं जाऊंगी। नेक्स्ट, नेक्स्ट स्लाइड।
मील्स में देखें तो क्या करना चाहिए मील्स में, एक सेकेंड। हाँ, तो मील्स में देखें तो अम, अगर हम बहुत ज़्यादा एक्टिव नहीं है, थर्टी थर्टी फाइव ईयर्स से ऊपर है, तो दो मील्स इनफ है। ब्रेकफास्ट में कुछ अनाज लेना ज़रूरी नहीं, कुछ लाइट ले सकते हैं, जैसे कि फल ना, वो उनको फल जैसी चीज़ों को क्लेंजर्स भी कहा गया है, क्योंकि इतना फाइबर होता है, इतनी जल्दी वो नीचे जाते हैं इंटेस्टाइन्स के थ्रू कि पूरा जो वेस्ट है इजीली बाहर आ जाता है। तो breakfast seven to eight A M time दिया गया है ताकि नाइन ए एम के पहले पहले सब खत्म हो जाए। क्यों? क्योंकि आगे जब लंच खाएंगे, लंच बारह बजे के आसपास खा लेना चाहिए। क्यों खाना चाहिए? क्योंकि जब धूप बिल्कुल सिर के ऊपर होती है ना, मैक्सिमम सनलाइट, जब सन बिल्कुल एकदम सिर के ऊपर ट्वेल्व ओ क्लॉक पोजीशन में होता है, वो टाइम में मैक्सिमम हीट का टाइम है। अपनी बॉडी में भी उसका रिप्रेजेंटेटिव है जो जिसको हम डाइजेस्टिव फायर बोलते हैं, वो मैक्सिमम होता है उस टाइम। उस टाइम पे आप खाना खाएंगे तो इजीली पचेगा। लेकिन टू पी एम के टाइम, जैसा आप देख रहे हैं इसमें, वो पित्ता टाइम जो हीट का टाइम है वो खत्म हो गया, अब वात टाइम शुरू हो गया। अब आप खाना अंदर डालेंगे तो वो पचेगा नहीं इजीली, मुश्किल होगी शरीर को, है ना। तो इस हिसाब से हम खाएं। डिनर कब खाएं? डिनर देखेंगे तो लाइट खाएं, क्योंकि अब धूप चली गई, अब थोड़ा ठंडा हो गया मौसम, हमारी जो पाचन शक्ति थी, डाइजेस्टिव फायर थी, अग्नि थी, वो कम हो गई। कम हो गई तो अब हजम होना मुश्किल है। तो डिनर लाइट खाएं, बहुत लाइट खाएं, सूप वगैरह इस टाइप का लें। ऑफ कोर्स शरीर के मतलब एज के हिसाब से देखते हुए, अगर कोई टीनेज लड़का है तो उसको हम सूप खाने नहीं बोलेंगे, लेकिन अगर हमारी फोर्टी फिफ्टी इयर्स एज हो चुकी है तो फिर हम देख सकते हैं, हाँ? तो लंच और डिनर के बीच में गैप चाहिए, कोई भी मील के बीच में गैप चाहिए, between four to eight hours, minimum four hours, because उसके पहले वो हजम नहीं होता। और जब भी खाना खाएं ये ध्यान दें कि पिछला खाना हजम हो गया कि नहीं। अगर भूख नहीं दिख रही ज्यादा तो ना खाएं, है ना। नेक्स्ट स्लाइड। फिर बाकी चीजें ऑल्सो ये देखें कि इसका भी इम्पोर्टेंस है। जैसा मैंने कहा कि ये जो हमारा ना शरीर का इन सब पांच तत्वों से टच में रहना एक इम्पॉर्टेंट चीज है। अभी एक मूवी है, अर्थिंग मूवी, फुल लेंथ मूवी ज़रा लंबी है, डाउन टू अर्थ करके एक 15 मिनट शॉर्ट फिल्म है, इसको आप देखें, आपको आइडिया लगेगा कि शरीर का मतलब नंगे पैर घूमना, सॉइल के साथ टच में रहना कितना ज़रूरी है। इसी तरह आप देखेंगे कि नेचुरोपैथी में देखा जाए तो बहुत सी ये चीज़ें यूज़ होती ही हैं। पानी का यूज़ होता है, है ना, हाइड्रोथेरेपी बोलते हैं उसको। इसी तरह स्टोन बाथ बोलते हैं, भूटान में करते हैं। हॉट स्प्रिंग्स, हॉट गीजर्स, इसका एक बहुत शरीर के स्वास्थ्य में बहुत लाभ होता है। सनलाइट एक्सपोजर, आजकल इतना विटामिन डी डेफिशिएंसी हो रही है क्योंकि सनलाइट एक्सपोजर नहीं हो पा रहा ऐसा। नेक्स्ट स्लाइड। अब आते हैं स्लीप के लिए। तो क्यों क्यों सोना जरूरी है, क्यों टाइम से सोना जरूरी है? रात में बहुत सारे रिपेयर वर्क काम चलते हैं हमारे। जितना भी दिन में हम पूरे इंसल्ट्स करते हैं बॉडी के ऊपर, उसको तरह तरीके से ना बिना समझे उसको इस्तेमाल करते हैं, तो रात में बॉडी अपने आप अपने सेल्फ ऑर्गेनाइजेशन के तहत वापस नॉर्मलसी की तरफ आने की कोशिश में रहता है। तो एक रिपेयर, एक रीजनरेशन अंदर चलते रहता है। कितना सोना चाहिए? अप्रोक्सीमेटली छः आवर्स। छः आवर्स ही ज़रूरी है, आठ आठ घंटे नहीं सो सकते, चार घंटे नहीं सो सकते, ये वेरी करेगा, है ना। कब सोएं? रात को दस बजे इज अ गुड टाइम। क्यों? क्योंकि उसके बाद ही वो रिपेयर प्रोसेस शुरू हुए हैं। अगर हम जग रहे होंगे उसमें इंटरफियरेंस होगा, वो ठीक से नहीं हो पाएगा। तो हम दस बजे तक सो जाएं और सुबह जल्दी उठ जाएं, जो कि ना पूरा जो एनवायरनमेंट है उसके हिसाब से चलेंगे फिर, ठीक। सो, फिर हम देखेंगे कि ये जो प्रोसेस है पूरा, इसमें प्रायोरिटी क्या रहेगी। तो प्रायोरिटी ये रहेगी कि हम वन स्टेइंग हेल्दी के लिए अपनी दिनचर्या, अपना खान पान, अपना इंटेक को ध्यान में रखें और थोड़ा लेबर, थोड़ा बाहर काम करें नेचर के साथ ना, वर्क विद नेचर ये करेंगे, या at least work with nature ना हो, हम अंदर भी कुछ शरीर की मूवमेंट भी हो, कुछ काम भी हो, जैसे कि हम साफ सफाई करने घर में, है ना, पोछा लगा लें, वो सबसे मूवमेंट भी होगी, कुछ उसका नतीजा भी निकलेगा। नहीं तो एटलीस्ट एक्सरसाइज कर लें, कुछ मूवमेंट तो हो, पॉस्चर्स, ब्रीदिंग, इस पर कुछ आ, काम करेंगे तो भी शरीर के स्वास्थ्य में आ, फायदा होगा। अगर ये सबसे नहीं मैनेज हो रहा तब हम जाएं दवाई पे और ट्रीटमेंट जिसकी बात है, मतलब जो कि लाइफ लॉन्ग ही कोई चीज़ लेनी हो तो उसको तो स्वास्थ्य ना ही माने तो अच्छा है। तो ये प्रायोरिटी में चलेंगे तो ठीक रहेगा हिसाब किताब बॉडी का। Next slide.
अब आते हैं लास्ट पे, हेल्दी एनवायरनमेंट, वातावरण। जैसे मैंने कहा मैं इस पर ज़्यादा नहीं बात करूंगी, लेकिन हम परिवार का हिस्सा हैं, हम समाज का हिस्सा हैं। हमारे परिवार में एक लय होगा, एक हार्मनी होगी, तो हम सब एक दूसरे के साथ मिलके जो हमारा पर्पस है राइट अंडरस्टैंडिंग का, उसके लिए काम कर सकते हैं और साथ साथ स्वास्थ्य भी ना, उस पर भी ध्यान देंगे। आपस में एक दूसरे को जल्दी उठाएंगे, आपस में एक दूसरे के साथ ना जाके वॉक करेंगे, कुछ ना एक्सरसाइज करेंगे, कुछ करेंगे, health को ठीक रखेंगे, खाने पर ध्यान देंगे, वो सब कर पाएंगे। इसी तरह हार्मनी इन सोसाइटी, जब हम समाज के ना एक समाज का हम एक हिस्सा हैं, उसको हम इसमें हम स्वास्थ्य को कैसे मेंटेन कर पाए, लोगों के लिए कैसा सिस्टम हो, उस पर काम करेंगे कि ऐसा सिस्टम जिसमें कि सब स्वस्थ रह पाए। इसी तरह पूरे नेचर में, अब वातावरण को हमने बहुत ज़्यादा खराब कर दिया, हमारा प्लानट ही ऐसा हो गया है कि ये हो गया कि हम रह पाएंगे यहाँ के नहीं रह पाएंगे, लोग ना इधर उधर जाने की, बाहर दूसरे प्लैनेट्स पे जाके रहने की बातें हो रही हैं। तो जैसा है हम उसको सुधारें, हमने जो गड़बड़ करी है नेचर में उसको हम सुधारें, उसके लिए काम करें। तो आगे मैं और ज़्यादा नहीं बोलूँगी, <laughs> हो गया बहुत सारा मेरा ही बोलना। नेक्स्ट स्लाइड पे छोड़ दीजिए और क्वेश्चंस ले लेते हैं। जी, I am sorry थोड़ा रश्ड था, बट
दीदी इट्स मैं कहता हूं कि बहुत माइंड ब्लोइंग, गागर में सागर। और मैं समझता हूँ इतने कम समय में शायद you have been put in dilemma का किस तरह से आपने इतना होलिस्टिक जो है। और मैंने आ, मैं ये महसूस कर रहा हूं कि ये जो सेल्फ existential reality के साथ बहुत अच्छी तरह कोरिलेट हुआ है। और मेरे एक ही दिल में आ रहा है कि AICTE और इन्होंने इंजीनियरिंग में कर दिया, लेकिन डॉक्टर्स के लिए बहुत जरूरी, क्योंकि सेल्फ जो पार्ट है केवल पेशेंट का नहीं, डॉक्टर का भी रिलेशन, मतलब उसका जो एक पेशेंट के प्रति उसका सेल्फ और दवाइयों के प्रति जो है। और मैं समझता हूं कि जैसे हम लोग प्लेसिबो इफेक्ट उसकी बात करते हैं, वो बहुत बड़ा रोल करता है ये सेल्फ और मेंटल health जो है। तो सचमुच में ये होलिस्टिक जो है टॉपिक आपने जिस तरह से कवर किया है, और मेरी तो इच्छा है कि कि एक बेंचमार्किंग हो जाए, जैसे डॉक्टर शर्मिला जी है ऐसे ही सारे डॉक्टरों का, क्योंकि ये सारा का सारा कॉमर्शियल बाजार जो चल रहा है और सेल्फ पे बिल्कुल ध्यान नहीं है, दवाइयों पे और बिजनेस पे।
जी।
तो सचमुच में ये बहुत ही वंडर सेल्फ पार्ट। आप देखिए पुराने समय में भी जब जो वैद्य या कुछ भी नहीं होता था तो वो कहते कई बार राख और भभूत भी काम करती थी, राख और भभूत, तो वो दवाई नहीं होती थी, लेकिन जो सेल्फ पार्ट था वो मतलब इतना एक डायरिया हो गया मुझे आपकी बातों से सुन के। मैं Unmatchable, it is अनएक्स। और मेरी दो इच्छा है कि ये क्या ये आपका लेक्चर यूट्यूब पे या इसका जो है हमें वो मिलेगा इसका लिंक, क्योंकि इसको हम ज्यादा से ज्यादा हम खुद भी समझेंगे अच्छी तरह, क्योंकि आपका समय की बात तो हम देख रहे हैं कि बहुत कम समय में आपने जो चीजें एक्सप्रेस अच्छी तरह कर सकते थे, लेकिन फिर भी बहुत कुछ। सो बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत सारे क्वेश्चन हैं, लेकिन इसको हम जल्दी इसको रिकॉर्डिंग या किसी तरह हमें चाहिए।
जी जी
Thank you, thank you doctor Sharmila.
जी जी, वर्कशॉप्स होंगी। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। बुक है, बुक को आप पढ़िए और वर्कशॉप आगे होंगी, उनको अटेंड करिए।
जी जी हाँ। हाँ दीदी, बुक का नाम मैंने इसमें लिखा भी है कि बुक का नाम और उसका सोर्स भी जो है, लेकिन
हाँ, वो सब आपको मिल जाएगा, कोई डाल देंगे चैट पर, कोई, कोई भी पार्टिसिपेंट जिनको मालूम है वो डाल देंगे।
थैंक यू दीदी, thought provoking, wonderful, mind blowing, thank you.
Thank you. और कमेंट्स का टाइम है या रोकना है?
अच्छा, नमस्ते जी। नमस्ते।
एक और ले लेते हैं दीदी।
हाँ ठीक है, ठीक है, नमस्ते जी।
हाँ दीदी, मेरा एक तो प्रश्न था, ये नहाने से संबंधित नहीं बताया आपने भी। सुबह नहाना चाहिए, ठंडे पानी से नहाना चाहिए या गर्म से? कुछ कहते हैं ठंडे से नहाओ तो सिर पे डालो, गर्म से नहाओ तो पैरों पे। एक तो इसमें बताइए जी, एक प्रश्न हो रहा है। जी दीदी।
अच्छा, देखिए, जहाँ तक नहाने की बात है ना, अगर आप देखें तो एक तरह से एक क्लेंजिंग का ही प्रोसेस है, है ना। हम शरीर को धोते हैं, है ना। तो अब इसमें जो भी हमारा, अगर हम देखें हम बहुत ठंडी जगह में हैं तो एकदम, एकदम ठंडी, ठंडे पानी से, अगर सपोजिंग आप जम्मू में हैं और वहाँ का हम विंटर में ठंडे पानी से नहाएँगे तो शरीर के लिए थोड़ा मुश्किल लग सकता है ना। अभी हम वो स्थिति में नहीं हो शायद कि हम ना उसके अभ्यस्त हों, तो उस केस में आप हल्का गर्म करके नहा लें। बहुत तेज गर्म भी ठीक नहीं, बहुत एकदम ठंडा भी ठीक नहीं, एक कोसा पानी करके नहा लें। ठीक है ये।
जी जी, ए और पहले, हाँ जी, और पहले पैरों पे ठंडा पानी से, ठंडे से नहाए तो पैरों पे डालना चाहिए सिर पे डालना चाहिए?
देखिए, अल्टीमेटली जो हम देखें तो शरीर में ना, जहाँ ये बाल वाल सिर के ऊपर होता है, ये अक्सर देखें तो ये ठंडा रखना बेटर है, है ना।
जी।
आपने ये सुना होगा ना, पैर गरम, पेट नरम और सिर ठंडा रहना चाहिए, सुना होगा ना?
जी सुना। हाँ हाँ, सुना है जी, सुना है।
हाँ, तो नहाने में वैसे ही हम बहुत तेज पानी ना यूज करें, अगर हल्का मतलब तेज गरम ना यूज करें, अगर हल्का गरम यूज कर रहे हैं तो ठीक है सिर पे भी डालना। पहले मतलब मेरे हिसाब से तो ऐसा कुछ वो नहीं है, जब हम जाते ही हैं नहाने तो पैर तो पहले ठंडा हो ही, मतलब गीला हो ही जाता है, फिर आप ना सिर से नहाएँ या पैर से, उसमें मुझे तो अभी तक नहीं कुछ ऐसा दिखा कि पैर पे ही डालना जरूरी है या सिर पे, बट हो सकता है मुझे सब कुछ तो सारे आंसर्स तो नहीं मालूम, तो आ, हो सकता है मुझे उस पर देखना होगा।
हम्म?
जी जी दीदी, ठीक है, ठीक है दीदी। एक और दीदी, ये मतलब अभी कुछ दिन पहले हम सुनते थे तो वो बता रहे थे कि सुबह का खाना राजा की तरह है, दोपहर का राजकुमार की तरह है और शाम का जो है भिखारी की तरह है। और अभी एक डॉक्टर साहब वो कहते हैं कि सोलह घंटे का उपवास रखना चाहिए।
<laughs>
तो मतलब ये कंफ्यूजन सी दोनों में हो रही है कि सोलह घंटे का उपवास रखेंगे तो सुबह का फिर तो ग्यारह बारह बजे का फिर हमारा टाइम बनता है और सुबह भूख भी लग जाती है, तो कैसे मतलब इसको मैनेज करना चाहिए?
हाँ देखिए, ये है ना कि जब हम खाते हैं तो हम ऐसा ना सोच के चलें कि हमको तीन मील्स ही खाना जरूरी है, है ना। हम भूख के हिसाब से खाएं। तो आप देखेंगे एक्चुअली स्पीकिंग पूरे महीने हमको उतनी ही भूख नहीं लगती रहती। कोई कोई दिन ऐसे होते हैं जब भूख कम होती है हमें, है ना, फिर भी हम खा लेते हैं कि भाई खाने का टाइम हो गया, खा लो। एक ये जो अम, अ, एकादशी के उपवास का आपने सुना होगा, उसके पीछे बहुत साइंटिफिक रीजंस हैं।
हाँ जी, हाँ जी।
तो मतलब हम अगर हम उस चीज पर ध्यान देंगे तो हमें दिखेगा कि कोई कोई दिन हमें इतनी भूख नहीं होती, उस समय हम टाइम दें, इतना ना खाएं या खाना ही ना खाएं अगर भूख नहीं है तो। तो देखेंगे फिर ये ना सोलह घंटे उपवास और ये सब करना जरूरी नहीं रहेगा। अभी हम टाइम टू टाइम खाते जाते हैं, खाते जाते हैं, इसलिए फिर ये जरूरी हो जाता है कि भाई कभी तो ब्रेक दें हम डाइजेस्टिव सिस्टम को, ताकि वो रिपेयर कर पाए अपने आप को, है ना। तो इसलिए फिर ये अब जरूरी हो गया, क्योंकि एक नोबेल प्राइज, एक नोबेल लॉरिएट ने ये बात बताई थी और ये साइंटिफिक भी है कि अपने अंदर जो इतना है सब कुछ कि हम हमें शरीर को पूरा टाइम तीन टाइम खाना देना इतना जरूरी नहीं है। शरीर के अंदर जो अपने जो नॉर्मल सेल्स हैं, जो एक्सेस सेल्स हैं, जो ब्रेकडाउन सेल्स हैं, उसमें से भी न्यूट्रिशन शरीर निकाल सकता है। ये बात आगे आई थी। तो इससे फिर ये एक बन गया कि हाँ सोलह घंटे उपवास करना है। वो करके देख सकते हैं आप, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट यही है कि मतलब कोई भी चीज को रिजिडली ना लें, उसमें अपने हिसाब से देखते चलें। अब किसी की जो अभी मैंने प्रकृति की बात नहीं करी, कॉन्स्टिट्यूशन की, लेकिन सबका अलग-अलग प्रकृति रहता है। अगर किसी की वात प्रकृति है, उनका डाइजेशन इरेगुलर रहता है, वो ऐसा फास्ट करेंगे तो शायद उनको सूट ना हो, है ना। तो वो थोड़ा-थोड़ा अपने लिए देख के चलना पड़ता है। ठीक है ये बात?
ठीक है दीदी, ठीक है।
जी, नमस्ते।
जी धन्यवाद, धन्यवाद, नमस्ते जी।
ठीक है, मैं स्टॉप करती हूँ आगे आई थिंक।